आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone so आज का हमारा चैप्टर है अकाउंटिंग इक्वेशंस सिंस इसमें हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे थ्योरेटिकल पार्ट और कंसेप्ट इसके हम क्लियर कर चुके हैं। इन सिंपल टर्म्स में बताऊँ अकाउंटिंग इक्वेशंस बनी हैं हमारी बैलेंस शीट से। बैलेंस शीट में हमारी एक होती है एसेट साइड एक होती है हमारी लाइबिलिटीज साइड लाइबिलिटीज में आती हैं सारी लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल कैपिटल वो वाली कैपिटल होती है जो ऑनर लाता है business में business को रन करने के लिए। For example capital brought by the owner of the business rupees fifty lakh तो जो फिफ्टी लाख वो लाया है, वो कैपिटल लाया है business में अपने business को रन करने के लिए। सिंस हमने एक चीज़ पढ़ी थी अपने अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स में कि जो business की एंटिटी है, वो डिफरेंट होती है हमारे किससे? ओनर की एंटिटी से। मतलब जो business की एंटिटी है, उसकी एक लीगल पहचान है और उसकी जो लैंग्वेज है हमारे business की, वो सारी है हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जिनमें आती है हमारी पीएनएल हमारी बैलेंस शीट और हमारे कैश फ्लो स्टेटमेंट्स ये होती है हमारी business की लैंग्वेज business इस तरीके से बोलता है, अपने यूजर्स को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि आपको इस business में इन्वेस्ट करना चाहिए या ना नहीं करना चाहिए। यूजर्स को प्रोवाइड करता है कि आप डिसीजंस जो हैं वो इफेक्टिव किस तरह से ले सकते हो। सो, इसीलिए business की अपनी पहचान होती है। तो इसीलिए क्या होता है हम बनाते हैं business की बैलेंस शीट जिसमें हम लिखते हैं कैपिटल कि business में जो कैपिटल लाई गई है वो ओनर की तरफ से इतनी लाई गई है। अब हम कैपिटल को एक क्वेश्चन अराइज होता है कि हम लाइबिलिटी वाली साइड क्यों लिखते हैं, ठीक है। सो कैपिटल को business वाली साइड लिखने का सबसे लॉजिकल रीजन ये है कि जब भी डिसोल्यूशन होगा या हमारी जो है कंपनी मान लो लॉसेस में जा रही है और हमें business को बंद करना है, ख़त्म करना है, शट डाउन करना है, जिसको हम कह देते हैं कि हमारा business जो है वो शट डाउन हो गया है। सो, उसके लिए जब हम फिर अपनी पेमेंट्स करते हैं, सबसे पहले हम अपने क्रेडिटर्स को पे करते हैं जो हमारा उधार है, फिर उसके बाद हम लोन सारे चुकाते हैं, चाहे वो सिक्योर्ड हैं चाहे वो अनसिक्योर्ड हैं। फिर उसके बाद आती है हमारे ऑनर की टर्न, जिसने पैसा लगाया है business में, जिसने वो कैपिटल लगाई है, फिर वो अपनी कैपिटल जो है उन एसेट्स को बेचकर अपनी कैपिटल को, मतलब कि अपनी कैपिटल अपने घर वापस लेकर जाता है। इसीलिए क्या होता है, ओनर की एंटिटी डिफरेंट होती है business की एंटिटी से। Business की अपनी लीगल पहचान है, business की अपनी डिफरेंट एंटिटी है, सेपरेट एंटिटी है ओनर से। इसीलिए जो कैपिटल है वो आती है हमारी लाइबिलिटी साइड पे, क्योंकि वो हमारे बिजनेस पे उधार है। किसका उधार है? हमारे ऑनर का उधार है। मतलब कि ऑनर ने बिजनेस को उधार दिया हुआ है कि आप मेरी कैपिटल यूज करके बिजनेस को रन कर सकते हो। इसी तरह पार्टनरशिप में होता है कि डिफरेंट पार्टनर्स ने अलग-अलग रेशियोज में कैपिटल जो है इन्वेस्ट की होती है बिजनेस में। अगर वो पार्टनरशिप ना चले या बिजनेस जो है वो बंद हो जाए तो बिजनेस को जब क्रेडिटर्स को पे कर दिया हमने सारे, फिर उसके बाद हमने लोन सारे चुका दिए, फिर उसके बाद क्या होता है, पार्टनर्स अपनी जो रह जाती है कैपिटल उसके हिस्से करते हैं कि हमें इतनी कैपिटल हमारी वापस आ जाएगी। तो इससे क्या है, ये कंसेप्ट बहुत ज़रूरी है इक्वेशन को समझने के लिए कि जो ओनर की एंटिटी है वो डिफरेंट होती है बिजनेस की एंटिटी से। अब आता है कि इसकी ओरिजिन कैसा हुआ, इसकी शुरुआत कैसे हुई ये इक्वेशन की, अकाउंटिंग इक्वेशन की। अकाउंटिंग इक्वेशन बनी है हमारी assets is equals to liability plus capital से। ठीक है, इसका मतलब ये है कि एसेट्स हमारी बैलेंस शीट में अगर देखी हो आपने बैलेंस शीट तो उसकी हमारी राइट साइड पे होते हैं सारे एसेट्स, ये हमने पढ़ा हुआ है अपनी थ्योरेटिकल क्लास में या कंसेप्ट की क्लास में इन डिटेल। और यहाँ होती हैं सारी लाइबिलिटीज और कैपिटल। अब जब ये मैच करेगी इसका मतलब तभी जो हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जितनी भी हमने प्रिपेयर की हैं, ट्रेडिंग अकाउंट, हमारी पी एन एल अकाउंट, फिर कैरी फॉरवर्ड करके उसमें से नेट प्रॉफिट जो हम यहाँ लिखते हैं ऐड करते हैं अपनी कैपिटल में, अगर नेट लॉस हुआ है तो माइनस करते हैं अपना नेट लॉस, सब पढ़ा हुआ है हमने ये इन डिटेल अपनी कंसेप्चुअल क्लास में। फिर हम बनाते हैं अपनी बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट जो है हमारी तभी ट्रू एंड फेयर मानी जाती है जब हमारे एसेट्स इक्वल होते हैं हमारी लाइबिलिटीज और कैपिटल्स के, मतलब इसमें कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं होती है। पॉइंट नोट कर लो, बैलेंस शीट में कभी भी हमारी बैलेंसिंग फिगर नहीं होती है, वो हमेशा क्या करती है, मैच करती है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं आता है। ठीक है, तो उसी से क्या है, ये हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन बनी है कि assets is equals to liability plus capital. So I hope so आपको अकाउंटिंग इक्वेशन की ओरिजिन समझ आ गया होगा कि ये हुई है ओरिजिनेट हमारी बैलेंस शीट से। और याद है आपको हमने किया था कैपिटल और रेवेन्यू में कि बैलेंस शीट में सारी कैपिटल आइटम्स ही आती हैं। ठीक है, तभी हमारी ये जो बैलेंस शीट है ये ट्रू एंड फेयर होगी। और याद है कि बैलेंस शीट क्या शो करती है, बैलेंस शीट शो करती है बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन को, कि बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है। फिर उसी हिसाब से क्या होता है, हमारे यूजर्स जो हैं इसको यूज करके अपने डिसीजंस, इफेक्टिव डिसीजंस लेते हैं। So balance sheet plays a very important role, बहुत इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये एक, जिससे हमारी एक अकाउंटिंग इक्वेशन ओरिजिनेट हुई है जो है assets is equals to liability plus capital.
सो आई होप सो ये आपको अच्छे समझ आ गया होगा कि बैलेंस शीट से ही ओरिजिनेट हुई है और ये अकाउंटिंग इक्वेशन इक्वल होनी चाहिए किसके assets is equal to liability plus capital. और द नेक्स्ट थिंग इज कि हमारी जो बैलेंस शीट है वो फाइनेंशियल पोजीशन शो करती है, इसमें कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं होती है, प्लस इसमें सारी कैपिटल आइटम्स आती हैं, चाहे वो हमारी रिसीट्स हैं चाहे वो हमारी एक्सपेंडिचर्स हैं, वो सारे कैपिटल नेचर के ही आएँगे, तभी ये ट्रू एंड फेयर मानी जाएगी और यूजर्स जो हैं इसको यूज करके अपने डिसीजंस ले सकेंगे। सो ये है इन प्रिसाइज सारा के अकाउंटिंग इक्वेशन क्या है। और अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, ठीक है, कि अकाउंटिंग इक्वेशन तो समझ लिया इन डिटेल कि अकाउंटिंग इक्वेशन कहाँ से ओरिजिनेट हुई है, बैलेंस शीट से ओरिजिनेट हुई है। क्यों हुई है? क्योंकि इसमें ही एसेट्स है, इसमें लाइबिलिटीज और कैपिटल है। सिंस ये वाली इक्वेशन है इक्वल होनी चाहिए, प्लस इसमें कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं होती है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि इसके अकाउंटिंग इक्वेशन जो है हम किस तरह से प्रिपेयर करेंगे। पहले हम देखेंगे इन ट्रांजेक्शन्स के अकाउंटिंग रीजंस क्या हैं, इनको उस अकाउंट में पोस्ट करने के, क्यों इफेक्ट कर रहा है उस अकाउंट को। फिर उसके बाद हम प्रिपेयर करेंगे अपने accounting equation proper, turn by turn her transaction के एक नई अकाउंटिंग इक्वेशन होगी और डेफिनेटली एट द एंड हम फाइनल अकाउंटिंग इक्वेशन में पहुंचेंगे। फिर उसके बाद हम प्रिपेयर करेंगे इसकी बैलेंस शीट और देखेंगे कि हमारी बैलेंस शीट जो है वो मैच कर रही है। अगर तो मैच कर गई हमारी बैलेंस शीट, इसका मतलब हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? क्योंकि ये अकाउंटिंग इक्वेशन ही है हमारी assets is equal to liability plus capital और इसमें कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं होगी, ये मैच करनी चाहिए। और अगर मैच करके तो हमारा आंसर परफेक्टली ऑल राइट है। हमारी जो बैलेंस शीट है वो ट्रू एंड फेयर है, उसकी फाइनेंशियल पोजीशन जो वो शो कर रही है बिजनेस की बिल्कुल सही कर रही है। तो चलिए अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और इसे समझते हैं कि कौन से अकाउंट्स को इफेक्ट कर रहा है पहले और क्यों कर रहा है, ठीक है। सो, पहला है मुकेश, नहीं पहले यहाँ से पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या क्या रिक्वायर कर रहा है। So show the accounting equation on the basis of following transactions and prepare a balance sheet on the basis of the last new equation. मतलब कि बैलेंस शीट प्रिपेयर करो, अपनी लास्ट जो फाइनल इक्वेशन आएगी उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर करनी होती है, क्योंकि हर ट्रांजेक्शन की आएगी हमारी न्यू अकाउंटिंग इक्वेशन। तो जब लास्ट वाली ट्रांजेक्शन में पहुंचेंगे वो हमारी होगी फाइनल इक्वेशन और उसी के बेसिस पे हम करेंगे अपनी बैलेंस शीट को मेंटेन, जिससे हमारी बैलेंस शीट जो है वो बिल्कुल ट्रू एंड फेयर आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ अब। सो, पहली ट्रांजैक्शन है हमारी Mukesh started business with cash. Mukesh ने बिजनेस स्टार्ट किया एक कैश के साथ, मतलब वो कैश लाया अपने बिजनेस में और उसने कितना लाया, एट्टी थाउजेंड का। इसका मतलब है, चलिए समझते हैं, मुकेश ने एक बिजनेस स्टार्ट किया, उसका इफेक्ट कैसे होगा।
मतलब कि मुकेश ने बिजनेस स्टार्ट किया, कैश हमारी क्या हुई इसमें एसेट हुई, एक तो उसको इफेक्ट किया, एक किया कैपिटल को इफेक्ट। अब क्वेश्चन अराइज होता है कैपिटल को इफेक्ट किया, वही क्वेश्चन है कि जब भी ऑनर जो है वो हमारे अपने बिजनेस में कैश लाता है, मुकेश यहाँ पे ऑनर है, उसने बिजनेस स्टार्ट करने के लिए एट्टी थाउजेंड का कैश लाया है, इसका मतलब है बिजनेस की क्या हुई, कैपिटल हुई, मतलब बिजनेस पे क्या हुआ, उधार हुआ, किसकी तरफ से, ऑनर की तरफ से, कि उसको अगर बिजनेस बंद हो जाता है कि तो एंड ऑफ द डे उसको मुकेश को कितना पे करना है, एट्टी थाउजेंड, इसीलिए वो बिजनेस के लिए कैपिटल हुई। I hope so आपको क्लियर हो गया होगा कि कैश जो है वो हमारा एसेट हुआ। और डेफिनेटली एक डेफिनेशन जो मैंने कराई थी आपको अकाउंटिंग में वो थी एसेट्स, लाइबिलिटीज और मैनी मोर, बहुत सारी और डेफिनेशंस थी, लेकिन यहाँ समझने आपकी जरूरत है आपको तीन डेफिनेशंस की। वो है एसेट्स। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि एसेट्स क्या हैं। एसेट्स वो हैं एक पर्टिकुलर वैल्यू जिसकी बेनिफिट होगा किसमें, हमें फ्यूचर में। जैसे कैश लाया है बिजनेस में एटी थाउजेंड, ये जो कैश है ये हमारा एसेट है। क्यों है? क्यों बिजनेस को इसका डेफिनेटली जब ये एट्टी थाउजेंड इन्वेस्ट करेगा बिजनेस में, वो प्रॉफिट्स रीप करेगा, तो डेफिनेटली इस एट्टी थाउजेंड का कब हमें फायदा होगा, फ्यूचर में होगा। प्रेजेंट में तो है लेकिन फ्यूचर में भी है, इसलिए कैश क्या है हमारी, हमारी क्या है, ये एसेट है। सो नेक्स्ट हमने किया था लाइबिलिटी, एक ऐसी रिस्ट्रिक्शन, एक ऐसी ऑब्लिगेशन, एक ऐसी वैल्यू जिसकी ऑब्लिगेशन है बिजनेस पे जो उसने फ्यूचर में पे करनी है, ठीक है, चाहे वो ऑनर को पे करनी है चाहे वो आउटसाइडर्स को पे करनी है। तो इसी तरह कैपिटल क्या है हमारी, लाइबिलिटी है कि ये हमें वैल्यू किसी ना किसी तरह ऑनर को वापस करनी ही करनी है फ्यूचर में, ठीक है। नेक्स्ट आती है हमारी डेफिनेशन जो आती है हमारी कैपिटल की। कैपिटल वही है कि बिजनेस के ऊपर एक ऑब्लिगेशन है कि उसने जो पैसे पे करने हैं वापस अपने ऑनर को। तो ये तीन डेफिनेशंस की बहुत इंपॉर्टेंस है इस अकाउंटिंग इक्वेशन में, मैं टाइम टू टाइम आपको रिवाइज करवाती रहूंगी, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रांजैक्शन की तरफ। ये तो पता चल गया कि इसने एक एसेट कैश को किया है और लाइबिलिटी में इसने कैपिटल को किया है। नेक्स्ट है हमारा परचेज्ड गुड फॉर कैश। अब गुड्स परचेज किए कैश के, इसमें एक चीज याद रखना, जो अगली ट्रांजैक्शन हम कर रहे हैं गिव एंड टेक है। एक चीज क्रेडिट हो रही है तो एक चीज डेबिट हो रही है, तभी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है बैलेंस रहे। ये ट्रांजैक्शन जो हम कर रहे हैं इसका मतलब ही है कुछ आ रहा है तो कुछ जा भी रहा है हाथ से। जैसे परचेज किए गुड्स, किसके लिए परचेज किए, कैश के लिए, तो यहाँ क्या आया हमारे पास, गुड्स आए, स्टॉक आया, हमारे बिजनेस का स्टॉक इंक्रीज हुआ, इन्वेंट्री इंक्रीज हुई, लेकिन जा क्या रहा है हमारे हाथ से, कैश जा रहा है। तो कौन से दो अकाउंट जो है इसके इफेक्ट हो रहे हैं हमारे, एक हो रहा है हमारा स्टॉक ठीक है, स्टॉक इफेक्ट हो रहा है, दूसरा हो रहा है हमारा कैश, कैश हो रहा है डिक्रीज सिंस वो भी एसेट है, और स्टॉक हो रहा है इंक्रीज। अब ध्यान देने वाली बात है, एसेट यहाँ पे जो था कैश वो इंक्रीज हो रहा था, कैपिटल भी इंक्रीज हो रही थी। जब हम अकाउंटिंग इक्वेशन बनाएंगे यहाँ पे लिखेंगे 80,000 का हमारा एसेट है, इधर क्या लिखेंगे 80,000 की हमारी एक लाइबिलिटी भी है। लेकिन इसमें जब लिखेंगे सेकेंड इक्वेशन में क्या लिखेंगे हम कि अगर हमारा स्टॉक जो है वो इंक्रीज हो रहा है 28,000 का, तो उसी साइड पे एसेट वाली साइड पे हमारा एक एसेट कम भी तो हो रहा है 28,000 का। सो ये इक्वल हो गई, मतलब दोनों साइड्स इक्वल होनी चाहिए हमारी। और लाइबिलिटी साइड तो इसमें वैसे ही कोई इफेक्ट नहीं हो रही है, तो वो पहले ही नील है। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि स्टॉक जो है हमारा इंक्रीज हो रहा है, कैश हो रहा है डिक्रीज, तो ये दो अकाउंट्स यहाँ पे इफेक्ट हो रहे हैं। नेक्स्ट है परचेज गुड्स ऑन क्रेडिट। कई बार क्या होता है हम उधार पे भी गुड्स खरीद लेते हैं कि हमने जो खरीदने हैं गुड्स वो उधार पे खरीदने हैं, हम किसी एक पर्टिकुलर टाइम 90 दिनों में या 60 दिनों में हम आपके पैसे जो है वापस कर देंगे अपने क्रेडिटर्स को या सप्लायर्स को कहते हैं। तो उन्होंने खरीदे हैं 20,000 के। तो इसमें क्या इफेक्ट हो रहा है हमारा, इसमें हमारे कौन कौन से अकाउंट्स इफेक्ट हो रहे हैं जब हमने गुड्स खरीदे। एक तो हमारा स्टॉक इंक्रीज हो रहा है, तो दूसरी लाइबिलिटी साइड पे, ये तो हो गया एसेट वाली साइड, ये भी था एसेट वाली साइड, एक एसेट यहाँ पे इंक्रीज हो रहा था, डिक्रीज हो रहा था, लेकिन यहाँ पे हमारा स्टॉक इंक्रीज हो रहा है, उसी तरफ हमारी लाइबिलिटी साइड पे क्रेडिटर्स भी हमारे इंक्रीज हो रहे हैं। तो ये है हमारी लाइबिलिटी साइड। ठीक है, क्या इंक्रीज हो रहे हैं हमारे क्रेडिटर्स। तो जब मैं इक्वेशन बनाऊंगी पर्टिकुलरली आपको समझाऊंगी, फिर आपको ज्यादा क्लैरिटी होगी इस कंसेप्ट की कि अकाउंटिंग इक्वेशन चलती कैसे है। दो अकाउंट्स या दो से ज्यादा अकाउंट्स इफेक्ट होंगे ही होंगे और उनका इफेक्ट नलीफाई होगा तभी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन परफेक्ट होगी, हमारी बैलेंस शीट जो है वो मैच होगी। नेक्स्ट है हमारा परचेज फर्नीचर फॉर कैश। हमने फर्नीचर खरीदा, हमारे पास एसेट आया और एक एसेट गया भी। एक तो सिचुएशन होती है कि एसेट आया और लाइबिलिटी भी आई हमारे पास। एक सिचुएशन होती है कि लाइबिलिटी आई और लाइबिलिटी गई, वो नलीफाइड इफेक्ट हो गया। एक होती है सिचुएशन हमारे पास एसेट आया, एसेट गया, वो भी नलीफाई इफेक्ट हो गया। तो ये जो है जब नलीफाई होते हैं, इफेक्ट खत्म होते हैं, तभी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो मैच करती है। तो यहाँ पे एक एसेट आया है, क्या आया है हमारा, फर्नीचर आया है business के लिए, ये एक एसेट है, ये इंक्रीज हुआ है। उसी तरह से हमारा एक एसेट कैश है, वो है हमारा एसेट, वो डिक्रीज हुआ है 6,000 से। तो आप देख रहे हो इसी तरह हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन मैच होगी। यहाँ तो दो एसेट्स आएंगे जाएंगे, इस ये सिचुएशन होगी। यहाँ हमारी लाइबिलिटी आएगी, लाइबिलिटी जाएगी, वो सिचुएशन होगी। या एसेट आएंगे, लाइबिलिटी भी साथ आएगी, जैसे फर्स्ट सिचुएशन में कैश आया साथ में कैपिटल भी आई, तो एसेट भी आया लाइबिलिटी भी आई, तो दो सिचुएशन होगी। ये तीन सिचुएशंस जब होंगी तब हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो मैच करेगी, वरना हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन मैच नहीं करेगी। ठीक है, नेक्स्ट है पेड रेंट। हमने रेंट पे किया, इसमें कौन कौन सा इफेक्ट हुआ है हमारा, कैश जो है वो डिक्रीज हो रहा है, मतलब रेंट पे किया डेफिनेटली कैश के थ्रू ही किया होगा हम, तो इसका मतलब है कि रेंट का अगर हमने पे किया है तो क्या हुआ होगा, कैश के थ्रू पे किया होगा, तो कैश क्या हुआ, डिक्रीज हुआ, ये हमारा एसेट है, मतलब एसेट हो गया हमारा डिक्रीज। रेंट जो है हमारा एक्सपेंस है, देयरफॉर वो कैपिटल को इफेक्ट करेगा। कैपिटल को क्या इफेक्ट करेगा, हमारी कैपिटल भी जो है वो डिक्रीज होगी। जो भी एक्सपेंसेस होंगे, सिंस ये जो रेंट है ये हमारा कौन सा एक्सपेंस है, रेवेन्यू एक्सपेंस है, ये पीएनएल में शो होगा। लेकिन हमें अकाउंटिंग इक्वेशन बनानी है, हमने देखना है कि इसमें कौन सी चीज को इफेक्ट कर रहा है, कैपिटल को क्यों इफेक्ट कर रहा है, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये राइज होता है। ये हमारा रेवेन्यू एक्सपेंस है, ये तो पीएनएल को इफेक्ट होना चाहिए। इसका रीजन ये है कि कैपिटल में ही याद करो हम ऐड करते हैं अपना नेट प्रॉफिट या माइनस करते हैं अपना नेट लॉस। ये होता है ना हमारा कि कैपिटल में ही जो कैरी फॉरवर्ड करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस का, वो हमारा नेट प्रॉफिट जो है वो ऐड होगा या नेट लॉस जो है वो माइनस होगा। अब यहाँ ना हमें नेट लॉस दिए ना नेट प्रॉफिट दिए, हमें ये क्वेश्चन दिए कि इसके अकाउंटिंग इक्वेशन बनाओ। सो रेंट जो है पीएनएल की अमाउंट है, सो डेफिनेटली वो किसको इफेक्ट करेगी, हमारी कैपिटल को इफेक्ट करेगी, क्योंकि एंड रिजल्ट ही पीएनएल का किसको इफेक्ट करता है, हमारे कैपिटल को। और एंड रिजल्ट पीएनएल का क्या होता है, नेट प्रॉफिट या नेट लॉस, तो वो तो हमें दिया नहीं है। सो डेफिनेटली उसकी जो आइटम्स है हमारी पीएनएल की वो सारी इफेक्ट करेंगी जाकर किसको, हमारे कैपिटल को। तो इसीलिए कैपिटल भी हमारा इंक्रीज डिक्रीज होगा उस अमाउंट से। I hope so आपको क्लियर हो गया होगा। ये रेवेन्यू आइटम होने के कारण ये किसको इफेक्ट कर रही है, हमारे कैपिटल को, क्योंकि सारी पीएनएल की जो ट्रांजैक्शन है वो एंड रिजल्ट जो आता है उसका वो आता है हमारा नेट प्रॉफिट या नेट लॉस, और वो किसको इफेक्ट करता है, हमारी कैपिटल को। नेट प्रॉफिट है तो ऐड होता है, नेट लॉस है तो वो माइनस होता है, किसमें से, कैपिटल में से। तो I hope सबको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है हमारी रिसीव्ड कमीशन। कमीशन रिसीव की मतलब कैश आया, कैश हमारे पास आया तो एसेट इंक्रीज हो गया हमारा कैश का। नेक्स्ट है इसने भी किसको इफेक्ट किया, कैपिटल को। हमारी कैपिटल जो है वो इंक्रीज हो गई है, किस अमाउंट से, इस अमाउंट से जो 500 की है, क्यों, ये हमारी इनकम है। अब ये क्वेश्चन अराइज होता है, ये भी रेवेन्यू नेचर की है और ये किसको इफेक्ट करेगी, ये कैपिटल को ही करेगी, क्योंकि कैपिटल को ही पीएनएल का एंड रिजल्ट जो है net profit net loss effect करता है, इसलिए ये कैपिटल को ही करेगी। सो I hope so ये भी आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से किसको इफेक्ट करेगी ये रिसीव्ड कमीशन। अब नेक्स्ट है हमारी withdraw cash for private use, मतलब प्राइवेट यूज के लिए जो कैश है विड्रॉ किया है किसने, मुकेश ने डेफिनेटली विड्रॉ किया होगा क्योंकि वही ऑनर है, तो उसने किया 3000। एक तो इफेक्ट किया ये कैश को, हमारा कैश जो है बिजनेस का वो डिक्रीज हो गया, ठीक है, ये है हमारा एसेट, तो इसको इफेक्ट किया है कि कैश जो है हमारा डिक्रीज हो गया है किस अमाउंट से, 3000 की अमाउंट से। नेक्स्ट है हमारा कैपिटल डिक्रीज हो गया है, डेफिनेटली जहाँ कैश इफ़ेक्ट हो रहा है, कहीं ना कहीं वहाँ कैपिटल भी तो हो रही है। उसी कैपिटल में से जो मुकेश लाया था ये एट्टी थाउज़ेंड की, इसी में से उसने विड्रॉ किया होगा थ्री थाउज़ेंड तो डेफिनेटली हमारी कैपिटल भी डिक्रीज हो गई है। ठीक है? नेक्स्ट है हमारा sold goods on credit goods जो है क्रेडिट पे सोल्ड किए हैं कॉस्ट उसकी इतनी थी और ये हमने फोर्टी थाउज़ेंड मतलब टेन थाउज़ेंड के हमने प्रॉफिट पे जो है वो हमने सोल्ड किए हैं। अब एट्थ ट्रांजेक्शन में जो है वो तीन चीज़ें हैं। एक है हमारे स्टॉक, दूसरा है हमारा प्रॉफिट और तीसरा है हमारा कैपिटल। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि किस तरह इसको हम जो है डील करेंगे। पहले लिखा है कि sold goods on credit, credit पे सेल किए हैं। इस बार हमने सेल किए हैं, मतलब यहाँ पर अराइज हुए होंगे हमारे डेटर्स और सेल किए हैं फोर्टी थाउज़ेंड के, मतलब एक तो डेटर्स का अकाउंट जो है वो इंक्रीज हुआ होगा फोर्टी थाउज़ेंड से कि उन्होंने हमें पे करने हैं। नेक्स्ट हुआ होगा क्रेडिट पे सोल्ड किए हैं, कितने कॉस्टिंग थे थर्टी थाउज़ेंड की, लेकिन किए हैं हमने फोर्टी थाउज़ेंड के। सो प्रॉफिट हुआ है और प्रॉफिट किसको इफेक्ट करता है, कैपिटल को इफेक्ट करता है, मतलब कैपिटल इंक्रीज होगी हमारी टेन थाउज़ेंड से। ये हो गया एक हमारा एसेट साइड पे इफेक्ट फोर्टी थाउज़ेंड का, एक हो गया हमारा कैपिटल साइड पे इफेक्ट कितने अमाउंट का, टेन थाउज़ेंड का, या लाइबिलिटी साइड पे इफेक्ट टेन थाउज़ेंड का। अब रह गया हमारा थर्टी थाउज़ेंड का इफेक्ट, वो भी किस पे रह गया, हमारी लाइबिलिटी साइड पे रह गया है या फिर एसेट साइड पे रह गया है। तो डिफरेंस जो आ रहा है वो थर्टी थाउज़ेंड का आ रहा है। वो क्या करेंगे, हमने सोल्ड किया है तो क्या होगा, क्या किया है हमने, सोल्ड गुड्स किए हैं, तो स्टॉक जो है वो डेफिनेटली क्या होगा, डिक्रीज होगा थर्टी थाउज़ेंड की अमाउंट से। अब आप ध्यान दो, हमारी होती है assets is equal to liability plus capital. Capital ten thousand से हो गई इंक्रीज प्लस लाइबिलिटी कुछ भी नहीं है। एक हुए हमारे एसेट्स हमारे इंक्रीज हुए फोर्टी थाउज़ेंड से डेटर्स, और उसी साइड पे हमारा स्टॉक हो गया थर्टी थाउज़ेंड से कम। सो ये क्या हुआ, ये इफेक्ट हो गया हमारा टेन थाउज़ेंड और हमारी लाइबिलिटी साइड या कैपिटल साइड पे पहले ही टेन थाउज़ेंड है, सो ये हो गया इक्वल। ठीक है, अब तीन ट्रांजैक्शंस पता चल गई। एक इफेक्ट किया हमारे डेटर्स को, दूसरा कैपिटल को। कैपिटल को क्यों, क्योंकि प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट का रिजल्ट जाता है कैपिटल पे, एक्सपेंसेस का रिजल्ट जाता है कैपिटल पे। क्यों, क्योंकि वो कौन सी आइटम है, रेवेन्यू आइटम है, तो रेवेन्यू आइटम्स का हमारा सारा इफेक्ट जो जाएगा वो कैपिटल। उसका रीजन ये है कि सारी जो नेट प्रॉफिट का रिजल्ट है, नेट लॉस का रिजल्ट है, मतलब पीएनएल का ओवरऑल रिजल्ट किसको इफेक्ट करता है, हमारी कैपिटल को। I hope so आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट लास्ट आइटम हमारी है पे टू क्रेडिटर्स फिफ्टीन थाउज़ेंड। हमने पे किया है क्रेडिटर्स को, मतलब क्रेडिटर्स को पे किया है, कैश पे किया होगा, वो हो गया हमारा डिक्रीज। कितने अमाउंट से, फिफ्टीन थाउज़ेंड के अमाउंट से। सो क्रेडिटर्स भी डिक्रीज हुए होंगे हमारे, डेफिनेटली पे कर दिया तो क्रेडिटर्स खत्म हो गए होंगे कितने अमाउंट से, फिफ्टीन थाउज़ेंड के अमाउंट से। सो I hope so ये हो गया हमारा एसेट डिक्रीज, ये हो गई हमारी लाइबिलिटी डिक्रीज। अब हम देखते हैं इसका प्रिसाइज में क्या इफेक्ट हमने समझा है कि जब भी हमने अकाउंटिंग इक्वेशन बनानी है तो तीन सिचुएशंस हमारे सामने आएँगी। पहली आएगी हमारी, वो है कि या तो वो एसेट को इफेक्ट कर रही है या लाइबिलिटी को इफेक्ट कर रही है, या वो दो एसेट्स को इफेक्ट कर रही है, या वो तीन, दो लाइबिलिटीज को इफेक्ट कर रही है, तभी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो इक्वल होगी, मैच करेगी। क्यों? अगर वो एसेट डिक्रीज हो रहा है तो लाइबिलिटी डिक्रीज हो रही है तो मैच हो गई। अगर एसेट जो है इंक्रीज हो रहा है, लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है, तब भी मैच हो गई। अगर एक एसेट इंक्रीज हो रहा है, एक एसेट डिक्रीज हो रहा है, तब भी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन मैच कर गई। और अगर एक लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है, लाइबिलिटी डिक्रीज हो रही है, तब भी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन मैच कर गई। या अगर एक एसेट इंक्रीज हो रहा है, एक एसेट दूसरा एसेट भी इंक्रीज हो रहा है, तब भी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन मैच कर गई। या फिर अगर एक लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है, एक और लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है उसी अमाउंट से, तब भी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है मैच कर गई। तो चलिए अब देखते हैं इस टेबल, एक टेबुलर फॉर्म में कि किस तरह से इन ट्रांजैक्शंस का कौन से अकाउंट्स पे इफेक्ट होगा। एक पर्टिकुलर हम बनाएँगे और उसको एक फॉर्मेट में देखेंगे किस तरह इफेक्ट करेगा वो। सो ये है हमारी एक्सप्लेनेशन प्रॉपर एक फॉर्मेट में, जिसमें हमने लिखेंगे ट्रांजैक्शंस, ये सारी ट्रांजैक्शंस लिखी हैं और फिर लिखेंगे कौन-कौन से अकाउंट्स जो हैं वो इफेक्ट हुए हैं। ठीक है, एक लिखेंगे एसेट्स कौन से हुए हैं और लाइबिलिटीज कौन सी है, कैपिटल कौन सी हुई है। इससे अब आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी कि किस तरह से इफेक्ट हुआ होगा। पहला कैपिटल ब्रॉट इन, तो इससे क्या इफेक्ट हुआ हमारा, कैश जो है बिजनेस का वो इंक्रीज हुआ। ठीक है, और इधर क्या हुआ, हमारी लाइबिलिटी जो है कैपिटल इंक्रीज हुई है। ठीक है, वो मैंने आपको ऊपर रीजन बता दिए हैं कि कैपिटल किस तरह से इंक्रीज हुई है। कैपिटल क्या होती है कि ऑब्लिगेशन है बिजनेस पे कि ऑनर को वापस करने हैं उसके पैसे। सो डेफिनेटली ऑनर लाया है तो बिजनेस में साथ ही ऑब्लिगेशन क्या आ गई कि उसको कैपिटल जो है वो रिटर्न करनी है। सो इसलिए कैपिटल जो है एक लाइबिलिटी है और वो इंक्रीज हुई है यहाँ पे। अब देखो, ये हुई हमारी एसेट, ये हुई हमारी इंक्रीज, इस तरह कैपिटल हुआ हमारा इंक्रीज उसी अमाउंट से। तो जब हम इक्वेशन लिखेंगे asset is equals to liability plus capital, तो इस अमाउंट से कैपिटल इंक्रीज हुई, इसी अमाउंट से एसेट इंक्रीज हुआ, ये हो गई इक्वल। I hope so आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है गुड परचेज्ड फॉर कैश। यहाँ पे क्या हुआ है, कैश जो है वो डिक्रीज हुआ है। ठीक है, कैश जो है वो डिक्रीज हुआ है एसेट में, और एसेट में ही हमारी क्या हुई है, जो स्टॉक है या जो इन्वेंट्री है वो इंक्रीज हुई है। अब ये देखो, अब ये क्वेश्चन किस तरह से है। ये हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन होती है, asset is equals to liability plus capital. एक एसेट ही इंक्रीज हुआ है और एक एसेट ही डिक्रीज हुआ है, तो ना ही हमारी लाइबिलिटी साइड पे कोई इफेक्ट है, लेकिन एसेट साइड पे भी नलीफाइड इफेक्ट हो गया उस सिचुएशन का। सो, इसलिए हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो मैच कर गई है। I hope so ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट है हमारी purchase goods on credit. Credit पे परचेज किए, सो डेफिनेटली स्टॉक क्या हुआ है हमारा, इंक्रीज हुआ है। स्टॉक इंक्रीज हुआ है तो डेफिनेटली इधर क्या हुआ है हमारा, क्रेडिटर्स जो है वो हुए हैं इंक्रीज हुए हैं।
क्रेडिटर्स जो है इंक्रीज हुए हैं। अब अकाउंटिंग इक्वेशन किस तरह से इफेक्ट करेगी? एक एसेट है, जो स्टॉक है वो इंक्रीज हुआ है और इसी तरह से लाइबिलिटी प्लस कैपिटल में एक लाइबिलिटी है क्रेडिटर्स वो इंक्रीज हुई है। तो क्या हो गया? इक्वल हो गए। उसी अमाउंट से इंक्रीज हुआ एक लाइबिलिटी और उसी अमाउंट से इंक्रीज हुआ एक एसेट तो वो क्या होगी हमारी? इक्वल हो गए। नेक्स्ट है परचेज फर्नीचर फॉर कैश अब यहाँ पर भी दो एसेट्स पे इफेक्ट आ रहा है। क्या? कि कैश जो है हमारा वो इंक्रीज हुआ है। कैश जो सॉरी कैश जो है हमारा वो डिक्रीज हुआ है। अब कैश डिक्रीज हुआ है तो इसका मतलब ये है कि एक एसेट जो है वो क्या हुआ है? कम हुआ है। उस अमाउंट से जिस अमाउंट से हमने फर्नीचर जो है परचेज किया है। सो कैश हुआ हमारा डिक्रीज और उसी तरह हमारा फर्नीचर जो है business का मतलब वो भी एसेट है, वो क्या हुआ है? इंक्रीज हुआ है। अब वो हो गया इंक्रीज इफेक्ट हो गया ना नलीफाई खत्म। ये डिक्रीज ये इंक्रीज तो अकाउंटिंग इक्वेशन जो क्या हो गई? मैच हो। I hope so ये भी आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से ये मैच हो रही है हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन और किन अकाउंट्स पे इफेक्ट डाल रही है। नेक्स्ट है रेंट पेड ये वैसे तो क्या है, ये हमारी रेवेन्यू आइटम है, ये होनी चाहिए शो पीएनएल में, लेकिन पीएनएल का इसमें कोई रोल नहीं है अकाउंटिंग इक्वेशन में। सो जितनी भी प्रॉफिट एंड लॉस की आइटम्स है वो किसको इफेक्ट करती है? कैपिटल को। क्यों? क्योंकि पीएनएल का एंड रिजल्ट जो है वो इफेक्ट करता है हमारी कैपिटल को। जैसे अगर नेट प्रॉफिट आया तो इफेक्ट करेगा कैपिटल को कि उसमें ऐड हो जाएगा, और अगर हमारा नेट लॉस आया तो उसमें से माइनस हो जाएगा। सो, किसको इफेक्ट कर रहा है बेसिकली? हमारी कैपिटल को। सो, ये आइटम जो है ये इफेक्ट करेगी हमारी कैपिटल को। रेंट हमने पे किया है, डेफिनेटली क्या हुआ होगा, हमारा कैश जो है वो डिक्रीज हुआ होगा। पे किया है तो कैश में पे किया होगा, कैश जो है वो डिक्रीज हुआ होगा। उसी तरह से हमारी कैपिटल जो है, सिंस ये हमारा एक्सपेंस है और रेवेन्यू एक्सपेंस है, तो वो भी क्या हुई होगी, डिक्रीज हुई होगी। किस अमाउंट से? रेंट की अमाउंट से। अब देखो एक तरफ हमारी एसेट डिक्रीज हो रही है, एक तरफ हमारी लाइबिलिटी या कैपिटल डिक्रीज हो रही है, तो इसका इफेक्ट क्या हो गया, सेम हो गया। I hope सबको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो मैच करती है और उसका फाइनल रिजल्ट जो है वो एक दूसरे से दोनों साइड्स जो हैं वो मैच कर जाते हैं और इसमें कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं होती है। नेक्स्ट है हमारी ये रिसीव्ड कमीशन, ये भी क्या है, हमारी रेवेन्यू आइटम है, तो किसको इफेक्ट करेगी ये, हमारी कैपिटल को। क्यों इफेक्ट करेगी कैपिटल को? क्योंकि पीएनएल का एंड रिजल्ट जो है वो कैपिटल को इफेक्ट करता है, ठीक है, वही रीजन है जो रेंट पेड में है। तो इससे क्या रिसीव की है, सो डेफिनेटली कैश मिला होगा तो कैश जो है वो इंक्रीज हो गया है। इसी तरह से ये इनकम है तो डेफिनेटली हमारी कैपिटल भी क्या है, तो कैपिटल भी क्या हो गई होगी, इंक्रीज हो गई होगी। I hope सबको क्लियर हो रहा होगा। अब यहाँ पे कैश जो है इंक्रीज हुआ है तो मतलब एक एसेट इंक्रीज हुआ है, और अगर कैपिटल इंक्रीज हुई है इसका मतलब हमारी लाइबिलिटी साइड भी जो है वो इंक्रीज हुई है, तो इसका मतलब ये क्या हो गई, इक्वल हो गई। I hope सबको रीजंस के साथ अच्छे से समझ आ रहा होगा कि किस तरह से इनको हमने करना है, किस तरह से इनकी वैल्यूज को हमने एसेट और लाइबिलिटीज में सेग्रीगेट करना है। नेक्स्ट है हमारी withdraw cash for private use. Private use के लिए हमने कैश को विड्रॉ किया, तो इसने किसको इफेक्ट किया, एक तो कैश को इफेक्ट किया कि कैश जो है हमारा डिक्रीज हो गया है। पर्सनल यूज के लिए यूज किया तो डेफिनेटली कैपिटल में से निकाला होगा, तो कैपिटल भी क्या हो गई है, डिक्रीज हो गई है। अब देखो दो अकाउंट्स इफेक्ट हो रहे हैं, दोनों डिक्रीज हो रहे हैं ऑपोजिट साइड पे, सो डेफिनेटली एक एसेट है ये और ये हमारी कैपिटल है लाइबिलिटी साइड पे, सो ये क्या होगी, इक्वल हो जाएगी हमारी। नेक्स्ट है हमारा सोल्ड गुड ऑन क्रेडिट। इसमें तीन अकाउंट्स इफेक्ट होंगे, मैं आपको दोबारा से एक बार समझा दूंगी। पहला होगा हमारे डेटर्स, क्रेडिट पे दिया है, डेटर्स इंक्रीज हुए किस अमाउंट से, फोर्टी थाउजेंड की अमाउंट से इंक्रीज हो गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जो इफेक्ट हो रहा है वो हो रहा है हमारी कैपिटल। कैपिटल हमारी इंक्रीज हो रही है किस अमाउंट से, टेन थाउजेंड की अमाउंट से इंक्रीज हो रही है। और स्टॉक हमारा जा रहा है हमारे हाथ से, हमने सोल्ड किया, डेफिनेटली इन्वेंट्री खत्म हुई होगी थर्टी थाउजेंड की, तो स्टॉक जो है थर्टी थाउजेंड का गया, ठीक है। तो इधर है टेन थाउजेंड का इफेक्ट, तो एंड में इसका भी आ गया टेन थाउजेंड का इफेक्ट, सो ये हो गई इक्वल, ठीक है। ये होगी हमारी एसेट साइड, ये होगी हमारी कैपिटल या हमारी लाइबिलिटी साइड, सो ये हो गई इक्वल। इसके ऊपर टेन थाउजेंड का इफेक्ट था, इसके ऊपर भी टेन थाउजेंड का रह गया। किस तरह, फोर्टी थाउजेंड हमने डेटर से लेना है, चालीस हजार, लेकिन हमने सोल्ड कितने के किए हैं, थर्टी, हमारे गोडाउन से कितने अमाउंट निकली है, थर्टी थाउजेंड की अमाउंट निकली, इसलिए हमने स्टॉक को जो है वो शो किया है थर्टी थाउजेंड का। I hope so ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है पेड टू क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स को पे किया है, डेफिनेटली क्या पे किया होगा, कैश पे किया होगा, तो कैश क्या होगा, डिक्रीज होगा। नेक्स्ट है हमारा किसको इफेक्ट कर रहा है इस साइड पे, क्रेडिटर्स को, तो क्रेडिटर्स क्या है, डिक्रीज होंगे क्योंकि पेमेंट कर दी है हमने। सो, दोनों साइड पे डिक्रीज हो रही है उसी अमाउंट से, तो हमारी एक एसेट डिक्रीज हो रहा है, एक लाइबिलिटी डिक्रीज हो रही है, तो इक्वल होगी। I hope so ये आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ अब समझ आया होगा कि किस तरह से कौन से अकाउंट जो है वो इफेक्ट हो रहे हैं और वो क्यों हो रहे हैं, उसका रीजन क्या है कि वो इफेक्ट हो रहे हैं। सो, ये था मेरा प्रिसाइज में ऊपर मैंने समझाया और इन डिटेल यहाँ पर समझा दिए। अब हम चलते हैं अपनी प्रॉपर अकाउंटिंग इक्वेशन को प्रिपेयर करते हैं और अपने एंड रिजल्ट पे पहुंचेंगे, फिर हम बनाएंगे अपनी बैलेंस शीट और देखेंगे कि हमारी बैलेंस शीट जो है मैच कर रही है, हमारे जो अकाउंट हमने इफेक्ट करवाए हैं सही करवाए हैं, हमने जो प्लेसमेंट की है अपने अकाउंटिंग इक्वेशन में सही की है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने फाइनल सोल्यूशन की तरफ अब, जो है हमारा अकाउंटिंग इक्वेशन। सो ये है हमारा सोल्यूशन का अगला पार्ट कंटिन्यूड, ठीक है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं अब इसको। सो ये है हमारा सोल्यूशन का सेकेंड पार्ट, ठीक है, जिसमें हम लिखेंगे ट्रांजैक्शंस और अपनी लिखेंगे अब हम अकाउंटिंग इक्वेशन। ये है हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन, ठीक है। अकाउंटिंग इक्वेशन क्या है हमारी? Assets is equals to liabilities plus capital, ठीक है। और इसमें हमने सारे एसेट्स के नीचे एसेट्स लिख दिए हैं जो जो इफेक्ट हुए हैं। पहला कैश हुआ था, एक स्टॉक भी हुआ, एक फर्नीचर हुआ, एक डेटर्स हुआ है, और लाइबिलिटीज में सिर्फ हुए हैं क्रेडिटर्स और कैपिटल, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अपने सोल्यूशन की तरफ। Mukesh started business with rupees eighty thousand, मतलब एट्टी थाउजेंड के साथ मुकेश ने बिजनेस स्टार्ट किया, तो कौन कौन सा अकाउंट इफेक्ट हुआ, अब उसको हमने नोट करना है प्रॉपर और देखना है कि इनकी प्लेसमेंट अब जो है हम किस तरह से करेंगे। सो, वो है हमारी Mukesh started business with eighty thousand. इसने किस किस को इफेक्ट किया था, मतलब एट्टी थाउजेंड आया तो कैश जो है एट्टी थाउजेंड इधर लिखेंगे, इंक्रीज हो गया। नेक्स्ट है हमारी कैपिटल इंक्रीज हुई थी तो प्लस इधर आएगा हमारा एट्टी थाउजेंड, ठीक है। I hope सबको क्लियर हो गया होगा अब ये कि एट्टी थाउजेंड यहाँ प्लस होगा और उसी तरह से एट्टी थाउजेंड जो है हमारी कैपिटल में शो होगा कि कैपिटल आई है बिजनेस में, कि जो ऑनर है वो पैसे लाया है। तो इक्वेशन क्या बनी हमारी, जो फाइनल इक्वेशन है हम यहाँ लिखते हैं वो बनी है हमारी, अगर देखा जाए तो वो बनी है एट्टी थाउजेंड इधर लिखेंगे, इधर लिखेंगे जीरो, इधर लिखेंगे जीरो, इधर लिखेंगे zero is equal to creditors भी जीरो और ये आ गया एट्टी थाउजेंड। अब देखिए हमारी इक्वेशन मैच हो रही है ना, eighty thousand is equal to eighty thousand से। I hope सबको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से हमने एट्टी थाउजेंड को एट्टी थाउजेंड से यहाँ इक्वल कर दिया है। नेक्स्ट है हमारी purchase goods for cash rupees twenty eight thousand. अब गुड्स परचेज किए हैं कितने, ट्वेंटी एट थाउजेंड के, तो इससे क्या होगा, कैश जो है हमारा कम हो गया होगा। सो माइनस ट्वेंटी एट थाउजेंड करेंगे हम अपने कैश में, और जो है हमारा क्या इंक्रीज हुआ है, स्टॉक इंक्रीज हुआ है, तो दोनों क्या हुई है हमारी एसेट साइड पे ही हुई हैं। तो इधर कर देंगे हम प्लस, सॉरी ये है हमारी प्लस, ठीक है, तो इधर कर देंगे हम प्लस ट्वेंटी एट थाउजेंड। सो एक हमारा एसेट डिक्रीज हुआ, उसी अमाउंट से एक एसेट इंक्रीज हो गया, तो ये क्या होगी हमारी इक्वेशन जो है ये मैच हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी और इसका इफेक्ट जो है ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि हमारा क्या इफेक्ट आता है न्यू इक्वेशन का, हमारा इधर क्या इफेक्ट आएगा अब, ठीक है। सो इधर न्यू इक्वेशन में कैश हमारा कितना रह गया, फिफ्टी टू थाउजेंड का, और स्टॉक आ गया हमारे पास ट्वेंटी एट थाउजेंड का, ठीक है। और यहाँ पर हो गया एट्टी थाउजेंड की हमारी कैपिटल। अब fifty two thousand plus twenty eight thousand क्या हुआ, एट्टी थाउजेंड। इसका मतलब ये क्या हुई, मैच हो गई, इक्वल हो गई हमारी सो आई होप सो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट बाकी जो आइटम्स हैं वो ज़ीरो ज़ीरो हैं, यहाँ पे ज़ीरो लिख दो, ये हो गई हमारी इक्वल। तो आई होप सो अब आपको समझ आ रहा होगा कि किस तरह से ये जो अकाउंट्स इफेक्ट करके फिर भी हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो किस तरह से इक्वल आ रही है। नेक्स्ट है हमारा परचेज्ड गुड्स ऑन क्रेडिट। अब क्रेडिट पे परचेज किए हैं, पहली बात तो अगर गुड्स परचेज किए हैं तो डेफिनेटली स्टॉक क्या होगा हमारा, इंक्रीज होगा। तो किस अमाउंट से गुड्स जो है हमने परचेज किए हैं, वो परचेज किए थे हमने ट्वेंटी थाउजेंड के। सो डेफिनेटली ट्वेंटी थाउजेंड इधर जो है वो इंक्रीज हो गया। लेकिन लाइबिलिटी साइड पे अब जाते हैं, लाइबिलिटी साइड पे किसको इफेक्ट कर रहा है, हमारी क्रेडिटर्स को इफेक्ट कर रहा है। क्रेडिटर्स क्यों इफेक्ट कर रहा है, क्योंकि हमने क्रेडिट पे उधार पे खरीदे हैं। सो ये ट्वेंटी थाउजेंड जो है हमारे इधर भी इंक्रीज हो गए, क्यों, क्योंकि हमारे क्रेडिटर्स भी इंक्रीज हो गए। अब देखते हैं हम टोटल कि क्या आता है न्यू इक्वेशन का, क्या वो इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा है। वो आ रहा है हमारी न्यू इक्वेशन, ये फिफ्टी टू थाउजेंड का कैश है, twenty thousand plus twenty eight thousand मतलब फोर्टी एट थाउजेंड के हमारे पास अब स्टॉक आ गया है। ये जो है ये भी नील है, अभी ये भी नील है, और इक्वल करनी है हमने इक्वेशन, ये होगी हमारी ट्वेंटी थाउजेंड के इधर क्रेडिटर्स हो गए हैं और कैपिटल हो गई है हमारी एट्टी थाउजेंड की। ठीक है, तो eighty thousand plus twenty thousand होता है वन लाख। इसी तरह से फोर्टी एट थाउजेंड और फिफ्टी टू थाउजेंड क्या हुआ हमारा, वन लाख हुआ। आई होप सो आपको क्लियर हो गया होगा कि अभी भी हमारी जो इक्वेशन है वो मैच कर रही है। क्यों, क्योंकि उसने एक इफेक्ट डाला है हमारी परचेज गुड्स ऑन क्रेडिट ने, एक एसेट पे इंक्रीज किया और एक लायबिलिटी हमारी इंक्रीज कर दी है उसी समय ऑन the spot. ठीक है, तो इसी तरह से हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो मैच कर गई है। आई होप सबको क्लियर हो रहा होगा कि किस तरह हम प्लेसमेंट करें, किस तरह पोस्ट करें आइटम्स को कि एंड रिजल्ट हमारा सेम आए, कि किस तरह हमने सोचना है कि हमारे कौन-कौन से अकाउंट्स जो हैं वो इफेक्ट हो रहे हैं। तो नेक्स्ट है हमारा अब डी, वो कहता है purchased furniture on for cash, मतलब कैश पे हमने जो है फर्नीचर खरीदा है। ठीक है, तो वो कितनी अमाउंट है हमारी, वो है हमारी आई थिंक सो ऊपर लिखी हुई थी, जो हमने फर्नीचर कैश पे खरीदा है वो है हमारी सिक्स थाउजेंड की अमाउंट। ठीक है, तो सिक्स थाउजेंड की अमाउंट है जिसका हमने फर्नीचर खरीदा है। अब देखते हैं इस सिक्स थाउजेंड का इफेक्ट कहाँ पर आएगा। परचेज किया है सो डेफिनेटली हमारा कैश जो है वो डिक्रीज होगा किस अमाउंट से, सिक्स थाउजेंड के अमाउंट से। मतलब हम लिखेंगे सिक्स थाउजेंड के अमाउंट से हमारा जो कैश है वो डिक्रीज हो गया, मतलब माइनस सिक्स थाउजेंड कैश में से। ऑन द स्पॉट हमारा एक एसेट इंक्रीज भी हो रहा है और वो कौन सा एसेट है हमारा, फर्नीचर। business के लिए फर्नीचर आया है, वो एसेट है, क्यों, क्योंकि फ्यूचर में वो बेनिफिट देगा हमारे business को। तो जो फर्नीचर है ये इंक्रीज हुआ है हमारा किस अमाउंट से, सिक्स थाउजेंड के अमाउंट से। सो हम लिखेंगे six thousand plus in the column of furniture. ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे सिक्स थाउजेंड।
अब बाकी जो है वो निल है हमारे, उस पर कोई इफेक्ट नहीं है। सब देखते हैं हमारा जो है वो अकाउंटिंग इक्वेशन क्या बनती है। एक तो सिक्स थाउजेंड डिक्रीज हुआ है फिफ्टी टू थाउजेंड में से, वो होता है हमारा फोर्टी सिक्स थाउजेंड ठीक है? ये हमारा है फोर्टी एट थाउजेंड की अमाउंट ये हमारी है सिक्स थाउजेंड की एक और अमाउंट ये अभी नील चल रहा है, इसमें है ट्वेंटी थाउजेंड की और इसमें है एट्टी थाउजेंड की। और अगर आप कैलकुलेट करो तो ये इक्वल टू अगर आप कैलकुलेट करो तो हमारी जो है बैलेंसिंग हो रही है इस अकाउंटिंग इक्वेशन की किस तरह? ये हो रही है हमारी twenty thousand plus eighty thousand अगर हम ऐड करें, ये होता है वन लाख और अगर हम forty six thousand plus forty eight thousand plus six thousand को ऐड करें, वो क्या होता है हमारा वन लाख I hope सबको क्लियर हो गया होगा कि हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो मैच कर रही है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट इक्वेशन या फिर नेक्स्ट ट्रांजेक्शन की तरफ। वो है हमारी paid rent for rupees two thousand two thousand का हमने रेंट पे किया है। सो, वो है हमारी सिंस रेवेन्यू आइटम है सो किसको इफेक्ट करेगी? एक हमारे कैश को क्योंकि हमने पेमेंट की है तो कैश जो है वो डिक्रीज हो जाएगा टू थाउजेंड के अमाउंट से। और उसी तरह कैपिटल को इफेक्ट करेगी कि टू थाउजेंड से हमारी कैपिटल भी जो है वो डिक्रीज हो जाएगी टू थाउजेंड के अमाउंट से। अभी कैपिटल को मैंने बहुत बार आपको हर बार रीज़न बताया है कैपिटल को इसीलिए इफेक्ट कर रही है क्योंकि हमारी कैपिटल ही इफेक्ट होती है रेवेन्यू आइटम से, क्योंकि उसका रीज़न ये है क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस का जो एंड रिजल्ट मतलब नेट प्रॉफिट या नेट लॉस का रिजल्ट वो कैपिटल को इफेक्ट करता है, इसलिए वो किसको इफेक्ट करेगी? हमारी कैपिटल को इफेक्ट करेगी। अब देखते हैं हमारी इक्वेशन क्या बनती है। So forty six thousand minus two thousand ये होती है हमारी फोर्टी फोर थाउजेंड का हमारा आता है कैश, फोर्टी एट थाउजेंड के हमारे आते हैं स्टॉक, सिक्स थाउजेंड का हमारा आता है फर्नीचर। अभी नील चल रहा है ये अकाउंट। फिर उसके बाद ट्वेंटी थाउजेंड के हमारे आते हैं क्रेडिटर्स इधर, और यहाँ आते हैं सेवेंटी एट थाउजेंड के हमारी क्या आती है, कैपिटल आती है। सो, ये होती है हमारी नाइन्टी एट थाउजेंड की अमाउंट हमारी कहाँ पे लाइबिलिटी साइड पे आ रही है, जो वो आ रही है हमारी सेवेंटी नाइन्टी एट थाउजेंड की। और इधर भी क्या आ रही है, forty four thousand plus forty eight thousand plus six thousand क्या होता है, नाइन्टी एट थाउजेंड होता है। सो ये नाइन्टी एट थाउजेंड के एसेट्स जो हैं इज इक्वल्स टू हमारे होती हैं लाइबिलिटीज या लाइबिलिटी प्लस कैपिटल। ठीक है, तो ये हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन अभी भी मैच कर रही है। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रांजेक्शन की तरफ और देखते हैं उसका इफेक्ट क्या पड़ेगा हमारी इस इक्वेशन पे और वो मैच करेगी या नहीं करेगी। Received commission for rupees five hundred, ये भी क्या है, हमारी रेवेन्यू आइटम है। क्या हाँ, किसको इफेक्ट कर रही है, हमारे पीएनएल अकाउंट को। तो जो पीएनएल को इफेक्ट करेंगी वो डेफिनेटली कैपिटल को ही करेंगी। सो, ये जो है हमें कमीशन रिसीव हुई है, डेफिनेटली कैश आया है, तो कैश क्या हुआ, इंक्रीज हुआ 500 के अमाउंट से, ठीक है। बाकी 48,000 यहाँ इतना ही रहा और ये 6,000 जो है वो इतना ही अमाउंट रही और ये नील अकाउंट चल रहा है। अब क्रेडिटर्स को भी इसने इफेक्ट नहीं किया है, इसने किसको इफेक्ट किया है हमारे, डेफिनेटली किसको इफेक्ट किया है इसने हमारे, इसने किया है हमारे कैपिटल को इफेक्ट। सो कैपिटल क्या हुआ, 78,000 में हम ऐड करेंगे अपनी 500 की अमाउंट। जो 500 ऐड हो जाएगा, क्यों हमने रिसीव किया है, सो डेफिनेटली हमारी कैपिटल भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। प्रॉफिट हुआ है सो डेफिनेटली इनकम हुई है तो इंक्रीज होगी। सो ये हो गया हमारा 44,500 की हमारी होगी कैश की आइटम, ठीक। तो इधर लिखेंगे 44,500 की होगी हमारी कैश की आइटम। नेक्स्ट है 48,000 की हमारी ये वाली है स्टॉक, फिर 6,000 आ गया इधर, ये अभी नील ही चल रहा है, और ये हो गया हमारा 20,000 और ये है हमारा 78,500 की कैपिटल, ठीक है। ये होगी हमारी फाइनल इक्वेशन। अब देखें ये टोटल हो रहा है हमारा 98,500 का, ठीक है, और ये भी हमारा टोटल हो रहा है 98,500 का। सो हमारी इक्वेशन क्या है, मैच हो रही है, इक्वल हो रही है, और मतलब इसका मतलब हम बिल्कुल सही जा रहे हैं, इक्वेशंस जो हैं वो बिल्कुल सही बना रहे हैं। जो अकाउंट्स को हमने इफेक्ट करवाया है, मतलब जिन अकाउंट्स में हमने अपनी ट्रांजेक्शन जो है पोस्ट की हैं वो बिल्कुल सही की हैं। नेक्स्ट है हमारा withdraw cash for private use. Cash withdraw किया, डेफिनेटली कैश जो है वो डिक्रीज हुआ होगा 3000 की अमाउंट से, ठीक। और लाइबिलिटी साइड पे इफेक्ट कर रहा है हमारी कैपिटल साइड को, तो कैपिटल भी 3000 से जो है वो डिक्रीज हुई होगी। बाकी इसने किसी भी अकाउंट को इफेक्ट नहीं किया है, ठीक है, इन दो अकाउंट्स को ही इफेक्ट किया है। यहाँ पर भी इसने बाकी अकाउंट्स को इफेक्ट नहीं किया था और सिर्फ दो अकाउंट्स ये वाले इफेक्ट किए थे। सो, हमारा 3000 से जो है कैश जो है वो कम हो गया है, सो, मतलब कि डिक्रीज हो गया हमारा 3000 से कैश। तो वो कितनी अमाउंट होगी अगर 3000 से डिक्रीज हो गई, सो वो होगी हमारी 41,500 का हो गया हमारा कैश। ये अभी नील, यहाँ पे कोई ट्रांजेक्शन में ये इफेक्ट आया है कि ये 48,000 का ही है हमारा, ठीक है। ये है हमारी 6,000 की ही ट्रांजेक्शन। अभी यहाँ पे अभी अकाउंट नील चल रहा है और ये है हमारा 20,000 का अकाउंट चल रहा है। और इधर भी 3,000 जो है 78,500 में से अगर 3,000 गया तो रह गया हमारे पास 75,500। अब जब इन, ये होगी हमारी इक्वल। अब इन दोनों को जब ऐड करोगे एस लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल को, ये हमारी इक्वल आएगी एसेट्स के, ठीक है। जब इन सबको ऐड कर देंगे इसका मतलब है ये इक्वेशन भी मैच हो गई है। नेक्स्ट है हमारी सोल्ड गुड्स ऑन क्रेडिट। अब क्रेडिट पे सोल्ड किए हैं। अब ये वाला मैं आपको दोबारा से अच्छे से समझा दूँगी। इसमें तीन अकाउंट्स को इफेक्ट करना है इसने, ठीक है। इसमें कितने अकाउंट्स को इफेक्ट करना है? तीन अकाउंट्स को इफेक्ट करना है इसने। तो चलिए देखते हैं किस तरह से इसकी अब ट्रांजैक्शन की रिकॉर्डिंग होगी, क्योंकि ये टफेस्ट है थोड़ा। जब अगर ये रिकॉर्डिंग हमने सही कर दी तो हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो सही जाएगी। पहला है sold goods on credit, credit पे सोल्ड किए हैं रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड के, लेकिन कॉस्ट है थर्टी थाउजेंड की। इसका मतलब हमारे गोडाउन से कितनी अमाउंट का जो है वो गया होगा स्टॉक, थर्टी थाउजेंड का ही गया होगा, फोर्टी थाउजेंड का नहीं, वो तो उन्होंने प्रॉफिट पे सेल किया है, लेकिन जो एक्चुअल कॉस्ट प्राइस है वो थर्टी थाउजेंड का गया है। इसका मतलब स्टॉक में से हम माइनस कर देंगे थर्टी थाउजेंड, ठीक है। ये हो गया हमारा इधर। डेटर्स हमारे हो गए जिन्होंने हमें पेमेंट करनी है, वो हो गए फोर्टी थाउजेंड के, और कैपिटल में जो हमारा ये डिफरेंस आ रहा है forty thousand minus thirty thousand, जो प्रॉफिट का आ रहा है forty thousand minus thirty thousand, ये जो प्रॉफिट का डिफरेंस आ रहा है टेन थाउजेंड, ये हमारी कैपिटल में ऐड हो जाएगा। अब क्वेश्चन उठता है ये ऐड क्यों होगा हमारी कैपिटल में? इसका रीज़न ये है कि जो प्रॉफिट है, जो भी एक्सपेंसेस है, जो भी इनकम्स है, वो हमारे इफेक्ट करती हैं डायरेक्टली जाके हमारे किसको, कैपिटल को। तो ये जो टेन थाउजेंड का है ये ऐड हो जाएगा हमारी कैपिटल में, ये है हमारा प्रॉफिट। अब देखो इस ट्रांजेक्शन का इफेक्ट टेन थाउजेंड आ रहा है, yes, forty thousand minus thirty thousand, ठीक है, is equals to ten thousand. इसका मतलब ये ट्रांजेक्शन हमने बिल्कुल सही पोस्ट की है। I hope सबको क्लियर हो गया होगा ये भी। सो, हमारी न्यू इक्वेशन क्या बनी, forty one thousand five hundred, ठीक है। अब इसमें से हमारा थर्टी थाउजेंड का क्या चला गया, स्टॉक चला गया, ये रह गया एटीन थाउजेंड, ठीक है, ये सिक्स थाउजेंड ही है और ये हमारा फोर्टी थाउजेंड अब नया आगे डेटर्स इज इक्वल्स टू ये ट्वेंटी थाउजेंड ही है अभी, और हमारा जो है कैपिटल जो है वो टेन थाउजेंड से इंक्रीज हो गया, ये है eight five five double zero. तो इससे क्या हो गई, ये हमारी इक्वेशन जो है ये मैच हो गई है, इक्वल हो गई है। मतलब ये जो टफेस्ट ट्रांजेक्शन हमने की है ये भी सही की है, क्यों इसने थ्री थ्री अकाउंट्स को इफेक्ट करना था, तो मतलब हमने बिल्कुल सही ट्रांजेक्शन पोस्ट की है, सही अकाउंट्स जो है वो इफेक्ट करवाए हैं और हमारी ट्रांजेक्शन जो है बिल्कुल सही हो गई है। नेक्स्ट है हमारी पे टू क्रेडिटर्स पंद्रह हजार। क्रेडिटर्स को पेमेंट की है, डेफिनेटली कैश जो है वो डिक्रीज हुआ होगा। अब क्रेडिटर्स को पेमेंट कर दी है हमने, जो हमारे ट्वेंटी थाउजेंड के क्रेडिटर्स चले आ रहे थे उनको पेमेंट कर दी है हमने पंद्रह हजार, तो पंद्रह हजार इसमें से भी माइनस करेंगे, पेमेंट की है तो डेफिनेटली डिक्रीज करेंगे और कैश भी हमारा डिक्रीज होगा। सो डेफिनेटली ये इफेक्ट करेगा इन दो अकाउंट्स को। सो आई होप सो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि क्रेडिटर्स का अकाउंट क्यों डिक्रीज हुआ है फिफ्टीन थाउजेंड से। सो नई इक्वेशन जो हमारी फाइनल इक्वेशन बनेगी वो अब देखते हैं हमारी क्या बनेगी। ये हमारी फाइनल इक्वेशन है, इसी के बेसिस पे हम बनाएँगे अपनी बैलेंस शीट अब, ठीक है। तो ये बनेगी हमारी two six फाइव हंड्रेड हमारा कैश है, twenty six thousand five hundred हमारा कैश है, एटीन थाउजेंड जो है वो हमारे स्टॉक है, सिक्स थाउजेंड जो है वो हमारा फर्नीचर है, फोर्टी थाउजेंड जो है वो हमारा क्या है, डेटर्स हैं, और ये फिफ्टीन थाउजेंड ये हो गया हमारा, अब इज इक्वल्स टू का साइन लगाएंगे इधर, ये हो गया फाइव थाउजेंड का हमारे क्रेडिटर्स रह गए, और eighty five thousand five hundred के हमारे क्या है, कैपिटल है। तो अब आप टैली करो, अब आप इसको मैच करो, इसका टोटल करो, तो ये क्या होगा, सेम आएगा किसके, eighty five thousand plus five hundred plus ये फाइव थाउजेंड, इसका मतलब ninety five thousand five hundred ये आएगा और ninety five thousand five hundred ही हमारा ये आएगा। ये हो गया हमारा मैच। अब हम अपनी बनाते हैं बैलेंस शीट। सिंस ये हमारी फाइनल इक्वेशन आई है, ये इक्वेशन होती है अकाउंटिंग इक्वेशन, ये हो गई हमारी मैच, इसका मतलब हमारा सम बिल्कुल सही है। अब हम अपनी बैलेंस शीट में पोस्ट करेंगे इसको और देखेंगे कि एसेट साइड किस तरह से पोस्ट करनी है और लायबिलिटी साइड जो है वो किस तरह से पोस्ट करनी है, जिससे हमारी बैलेंस शीट भी सेम आएगी और वो ट्रू एंड फेयर दिखाएगी हमारी फाइनेंशियल पोजीशन किसकी, मुकेश की, और उसमें कोई भी बैलेंसिंग फिगर नहीं होती है। हमारी बैलेंस शीट में एक हमेशा चीज़ याद रखना, सिर्फ इनकम्प्लीट जब रिकॉर्ड्स बनाते हैं हम अकाउंट्स के, तभी हमारी बैलेंस शीट में बैलेंसिंग फिगर आती है, वो भी हमें निकालनी पड़ती है कैपिटल ढूंढने के लिए। उसके अलावा जब हमारे फाइनल अकाउंट्स बनते हैं, जब हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनती है, बैलेंस शीट में कभी भी हमारी बैलेंसिंग फिगर जो है वो नहीं आती है। तो चलिए बनाते हैं अब अपनी बैलेंस शीट। जब भी बैलेंस शीट बनानी है हमने सबसे पहले ऊपर लिखना है बैलेंस शीट ऑफ मुकेश, जिसकी भी है, एज एट सिंस हमें डेट गिवन नहीं है तो वो डेट लिखते हैं, जैसे थर्टी फर्स्ट दिसंबर या थर्टी फर्स्ट मार्च, क्योंकि दो ही फाइनेंशियल ईयर्स माने जाते हैं तो दिसंबर या मार्च में। सो थर्टी फर्स्ट दिसंबर या थर्टी फर्स्ट मार्च 2016 या 2017 जो भी ईयर है। सो ये होती है हमारी एक साइड होती है राइट साइड, ये होती है हमारी एसेट्स की साइड, उसमें आती है अमाउंट, फिर ये रुपीस में शो करते हैं, और एक होती है लेफ्ट साइड हमारी लाइबिलिटीज और कैपिटल की, वो भी अमाउंट हम शो करते हैं रुपीस में, तो एक कॉलम होता है हमारा अमाउंट का। हमें कैश कितना ऊपर हमारी जो बैलेंसिंग फिगर, सॉरी जो अकाउंटिंग इक्वेशन थी उसमें हमारा कैश शो हो रहा था 26,500 का। आप देख सकते हो दोबारा से कि 26,500 का हमारा क्या हो रहा था शो, हमारा कैश। स्टॉक हमें शो हुआ था हमारा 18,000 का, क्योंकि उसमें से हमने जो है कुछ सेल किया था, ठीक है, 30,000 का, तो 18,000 का रह गया था। फर्नीचर था हमारा 6,000 का। डेटर्स जिन्होंने हमें पेमेंट करनी है वो थे हमारे 40,000 के। सो कैपिटल का टोटल आ रहा था हमारा, वो आ रहा था हमारा 85,500 का।
और क्रेडिटर्स हमारे पेमेंट के बाद जो फिफ्टीन ट्वेंटी थाउज़ेंड के क्रेडिटर्स थे फिफ्टीन थाउज़ेंड की पेमेंट कर दी थी तो फाइव थाउज़ेंड के अभी भी रह गए थे। तो वो थे हमारे क्रेडिटर्स ठीक है, अब देखते हैं टोटल करते हैं और देखते हैं इसका जो टोटल है वो सेम आ रहा है। मतलब अगर सेम है तो डेफिनेटली हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है बिल्कुल सही है, क्योंकि बैलेंस शीट में पोस्टिंग जो है वो इक्वल होनी चाहिए। सो, इसका मतलब ये है हमारी नाइन्टी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड की अमाउंट सो ये भी है हमारी कितनी अमाउंट नाइन्टी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड की अमाउंट है। ठीक है? सो नाइन्टी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड की ये ये हो गई मैच मतलब कि हमारी जो है जितना भी हमने प्रिपेयर किया है ऊपर अपनी अकाउंटिंग इक्वेशन वो बिल्कुल करेक्ट है। बैलेंस शीट जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। मतलब वो दिखा रही है ट्रू एंड फेयर व्यू किसका? हमारी फाइनेंशियल पोजीशन का। फाइनेंशियल पोजीशन का वो दिखा रही है true and fair view. So I hope so in detail accounting equation आपको समझ आया होगा कि किस तरह से हमने पोस्टिंग करनी है अपने अकाउंटिंग इक्वेशंस की, किस तरह से हमने फाइनल रिजल्ट पे पहुँचना है अपने अकाउंटिंग इक्वेशन के, और किस तरह से फिर उसके थ्रू हमने अपनी बैलेंस शीट प्रिपेयर करनी है। जैसे ही हमारी बैलेंस शीट मैच हो गई, इसका मतलब हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो बिल्कुल सही है। और जो भी अकाउंटिंग ये भी बैलेंस शीट प्रिपेयर करते हैं वो हम करते हैं अपनी फाइनल इक्वेशन से। जो फाइनल इक्वेशन प्लस माइनस करके सारी आई है उसके थ्रू, उसके अकॉर्डिंगली हम अपनी जो है बैलेंस शीट जो है वो प्रिपेयर करते हैं। सो, ये था आज का हमारा question. I hope so in detail with logical reasons, with particularly एक एक ट्रांजैक्शन का रीजन आपको समझ आया होगा कि कौन सा अकाउंट इफेक्ट हो रहा है, क्यों हो रहा है, उसके रीजंस क्या हैं, किस तरह से हमने रिकॉर्डिंग करनी है, किस तरह से हमने पोस्ट करना है, किस तरह हमने फाइनल रिजल्ट पे पहुंचना है। सो, ये वीडियो जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको बहुत हेल्पफुल होगी। कंसेप्ट आपके और ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएंगे और आपको ये क्वेश्चन जो है दोबारा से रिवाइज नहीं करना पड़ेगा अगर आप वीडियो को अच्छे से समझ लोगे। सो, जो बाकी के चैप्टर के क्वेश्चंस हैं हम कंटिन्यू करेंगे वन बाय वन करके, इसी तरह डिटेल में समझेंगे। मेरा यही मोटो है कि आपको रिवीजन दोबारा ना करनी पड़े और आपका जो है कंसेप्ट जो है एक बार में ही क्लियर हो जाए। I hope so आपको अच्छे समझ आई होगी और ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगी इस क्वेश्चन को इन डिटेल में अच्छे से समझने के लिए। Thank you. और बाकी की क्वेश्चन जो है वन बाय वन कंटिन्यू करेंगे अपनी अपकमिंग वीडियोस में।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।